हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ ये आपके फ्यूचर के स्पाउस के ऊपर होगा। मीन्स आपके जो फ्यूचर के हस्बैंड या वाइफ वो कौन होंगे और उनका physical Appearance कैसा होगा, दिखने में कैसे होंगे, हर एक चीज़ के बारे में हम आज इन डिटेल में जानेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो पाइल्स रखे हुए हैं, pile 1 and pile 2। Pile number 1 उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट 1 से लेकर 15 के अंदर आता है एंड पाइल नंबर 2 उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट 16 से लेकर 31 के अंदर आता है। तो आप लोग अपना अपना पाइल चूज कर लेना। और ये जो रीडिंग होने जा रहा है ये timeless है और जनरल रीडिंग है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। तो आप लोग जब भी चाहो इस रीडिंग को देख सकते हो, ठीक है। और अभी हम शुरू करते हैं पाइल नंबर 1 से। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए दो कार्ड्स निकाले हुए हैं, the high priestess card and four of cups card in reverse, ठीक है। तो आपके जो ये फ्यूचर के हस्बैंड या फिर आपकी जो वाइफ होंगी वो स्पेसिफिकली एक वाटर साइन से रिलेटेड पर्सन होंगी। मीन्स उनका जो बर्थ चार्ट होगा, उनका एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो है वो वाटर साइन से रिलेट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये जो इंसान होंगे ना वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल साइड से होंगे, एक्सट्रीम लेवल पे इमोशनल पर्सन है ये। छोटी छोटी बातों से ये पर्सन को मीन्स अगर किसी ने थोड़ा कुछ बोल दिया तो ये पर्सन दिल से ले लेते हैं हर एक चीज़ को। चीज़ें बुरी लग जाती है ये पर्सन को, चाहे ये लड़का हो या फिर लड़की हो, इनको मतलब हर्ट होती है चीज़ें, लेकिन ये पर्सन वो चीज़ों को बाहर शो नहीं करते। मीन्स ऐसा बिहेव करते हैं कि जैसे कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई कुछ भी बोले, लोग क्या कहते हैं, इनको कोई लेना देना नहीं है। Like that kind of nature ये पर्सन दूसरों के सामने शो ज़रूर करते हैं, लेकिन इंटरनली ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा इमोशनल साइड से हैं। तो कभी भी मजाक में ये पर्सन को आप कुछ भी मत बोलना। जब आपकी शादी हो जाएगी आफ्टर that मैं ये बोल रही हूँ कि आप मजाक में भी कुछ ऐसी बातें मत बोलना ये पर्सन को जो कि ये पर्सन को डायरेक्टली हर्ट करे, क्योंकि ये पर्सन चीज़ें भूल नहीं पाएंगे, कभी भी नहीं। मरते दम तक ये पर्सन चीज़ों को याद रखते हैं, भुला नहीं पाते हैं। एंड माइंड बहुत ज़्यादा शार्प होगा ये पर्सन का। मीन्स क्वालिफिकेशन वाइज ये पर्सन अगर अभी जॉब कर रहा है तो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे होंगे, लाइक PhD या फिर BTech, MBA, like that kind of stuff. या फिर ये पर्सन अगर अभी अपने एजुकेशनल एरिया में है तो वहाँ पे भी एक टॉपर होंगे ये पर्सन, ठीक है। मीन्स ये पर्सन का एक नाम होगा because of their hard work and because of their intelligence. उस लेवल का ये इंसान मुझे दिख रहा है। ये इंसान थोड़े साइकिक हो सकते हैं, मीन्स इंटुइटिव पावर ये पर्सन का बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा, इसीलिए लोगों को ये पर्सन थोड़े मिस्टीरियस टाइप लगते होंगे। मीन्स कभी कभार ये पर्सन कुछ बोल देते होंगे, ये मत कर ऐसा हो जाएगा, तो वो चीज़ हो जाती होगी। एंड वही चीज़ें लोगों के माइंड में स्ट्राइक करती है कि यार ये पर्सन जो भी बोलते हैं वो हो जाता है। उस लेवल का ये पर्सन का साइकिक साइड होगा। इवन ये पर्सन जब आपको पहली बार देखेंगे at that time he or she will know कि आप ही वो इंसान हो जिनके साथ उनकी शादी होगी। उस लेवल का ये पर्सन का एक स्पिरिचुअल साइड होगा। भगवान जी के ऊपर ये पर्सन का भरोसा बहुत ज़्यादा हाई है। मंदिर में जाके पूजा पाठ करना, उस तरह का ये पर्सन का होमली एनवायरनमेंट होगा। बचपन से ही ऐसे ही एनवायरनमेंट में ये पर्सन पले बड़े हैं। अगर मैं करियर की बात करूँ तो ये पर्सन आपके कोई गाइड होंगे या फिर मेंटोर होंगे, बॉस हो सकते हैं या फिर आपके कोई सीनियर होंगे जो कि आपको बहुत ज़्यादा गाइड करेंगे, आपको कभी कभार एजुकेशनल मीन्स पढ़ाई में हेल्प करेंगे, या फिर अगर आप टोटली जॉब में हो तो ये पर्सन भी वहाँ पे आपको गाइड करेंगे ताकि आप अपनी करियर लाइफ में इम्प्रूव कर जाओ। ये पर्सन के अंदर वो जेलसी साइड नहीं है कि मैं इसको ये बता दूंगा या बता दूंगी तो ये मेरे से आगे निकल जाएगा, ऐसा ये पर्सन के मन में बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही ज़्यादा सेल्फलेस साइड से मुझे ये पर्सन दिख रहे हैं। एज वाइज मुझे ये पर्सन ज़्यादा मैच्योर नहीं लग रहे हैं। आप दोनों की एज लगभग सेम होगी, मीन्स 1-2 साल का ही डिफरेंस होगा। कुछ लोगों के लिए मुझे सेम ईयर भी दिख रहा है ये इंसान, ठीक है। मीन्स एज गैप मुझे यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। एंड क्योंकि ये पर्सन ने बहुत कम एज में ही काम करना शुरू कर दिया है, या फिर आप दोनों सेम कॉलेज में हो अभी, कुछ लोगों के लिए मुझे ये सडन दिखा आप दोनों सेम कॉलेज या सेम स्कूल से भी बिलोंग करते हो। और फाइनेंशियल कंडीशन भी ये पर्सन का अच्छा खासा मुझे दिख रहा है। मीन्स अगर अभी ये पर्सन स्टूडेंट भी हैं तो भी ये पर्सन की जो फैमिली है वो अच्छा खासा बैंक बैलेंस होगा उन लोगों का, अपना खुद का स्टार्टअप्स होगा। एंड फाइनेंशियली आपको कोई दिक्कत कभी भी नहीं आएगी, मुझे वही दिख रहा है। और बहुत ज़्यादा खुश रहना पसंद करते हैं ये इंसान, इनको दुखी रहना अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। एंड हमेशा कुछ नया करने की चाह ये इंसान के मन में हमेशा रहती है।
फेस वाइज मुझे थोड़ा इनोसेंट फेस दिख रहा है, जहाँ पे कि एक यूथफुल लुक होगा। मीन्स ये पर्सन को मेकअप की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती होगी, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो। लिप्स जो होंगे ये पर्सन के बहुत ही ज़्यादा पिंकिश जो बोलते हैं ना, उस तरह के लिप्स होंगे और थोड़े मोटे लिप्स होंगे जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते भी होंगे। एंड ये पर्सन को फ्लावर्स का बड़ा शौक रहेगा, जैसे कि रोज़ फ्लावर हो गया या फिर रजनीगंधा का जो स्मेल होता है वो ये पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद आता होगा। गार्डनिंग का थोड़ा शौक मुझे यहाँ पे दिख रहा है। मीन्स बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल साइड से ये इंसान है। हाइट भी मुझे 5'8 या 5'7 उस साइड से मुझे दिख रहा है। एंड ड्रेसिंग सेंस की अगर मैं बात करूँ <clears throat> तो ये जो इंसान होंगे ना, इनको बहुत ही ज़्यादा स्वीट मीन्स वो कहते हैं ना क्यूट टाइप ड्रेसिंग, उस तरह का ड्रेसअप होता है ये इंसान, ठीक है, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो। मीन्स कैसे एक्सप्लेन करूँ, जैसे कि सपोज जीन्स पहन लिया, ऊपर रेड कलर का या फिर वाइट कलर का टॉप पहन लिया एंड एक डेनिम कलर का जैकेट पहन लिया, एक अच्छा खासा स्पोर्ट्स शूज़ या फिर एक सैंडल पहन लिया, उस तरह से ये पर्सन अपना ड्रेसअप होता है। ज़्यादातर फॉर्मल वे में ये इंसान ड्रेसअप होना पसंद नहीं करते, क्योंकि ये इंसान का एज भी बहुत कम है। तो उस टाइम पे आप इस तरह से ही ड्रेसअप होते हो जहाँ पे कि आप बहुत ही ज़्यादा कूल हैपनिंग टाइप के दिखना पसंद करते हो। एंड ये इंसान उसी तरह से मुझे दिख रहे हैं जहाँ पे कि ये इंसान ऐसे ही ड्रेसअप होते होंगे। इनके जो आईब्रोज होंगे वो थोड़े थिकर साइड से होंगे, एंड आई लैशेस जो हैं वो बाय बर्थ ये पर्सन को जैसे कि जीन्स में ही मिला है, बहुत ही ज़्यादा लंबे आई लैशेस होंगे, चाहे ये इंसान लड़का हो या लड़की हो, ठीक है, क्योंकि इनके जो पेरेंट्स भी हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा गुड लुकिंग साइड से हैं। तो ये भी इंसान बहुत ज़्यादा मुझे गुड लुकिंग साइड से ही दिख रहे हैं। थोड़े जिम फ्रीक हो सकते हैं, एक्सरसाइजेस करना बड़ा अच्छा लगता है। लाइक ये इंसान जिम नहीं जाते होंगे, मीन्स घर में ही जिम खोल के रखा होगा, क्योंकि इनके जो पेरेंट्स हैं वो लोग थोड़ा मीन्स आपके जो फ्यूचर के इन-लॉज होंगे वो लोग थोड़ा फिटनेस के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते हैं और एक्सरसाइज करना, योगा करना। इनकी जो मॉम है वो योगा करती है, इनकी जो बहन है वो भी योगा करती है। स्विमिंग करना पसंद है आपके पर्सन को एंड उनकी जो बहन होगी उनको भी। एंड आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, उनकी जो बहन भी होगी ना, ननन होगी शायद आपकी, उसको मीन्स रिश्ते नाते नाम थोड़ा मुझे इतना ज़्यादा पता नहीं होते, तो वो भी आपके साथ बहुत स्वीटली ही बिहेव करेंगी। ऐसा नहीं होगा कि आपके साथ रूडली बिहेव करेंगी, नो। एंड आपके जो ये पर्सन होंगे ना वो बहुत ही ज़्यादा समझदार साइड से मुझे दिख रहा है। मीन्स एज भले ही कम होगा लेकिन एक मैच्योर साइड होता है ना ये पर्सन के अंदर, वो होगा। बचपन से ये पर्सन थोड़ा मैच्योर टाइप की बातें करते होंगे हर किसी के साथ। और ये पर्सन को थोड़ा वॉच पहनने का थोड़ा शौक होगा। इनका जो रिस्ट होगा ना, हाथों का जो रिस्ट होता है वो थोड़ा ब्रॉड साइड से होगा, मीन्स थोड़ा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा। इनका जो भी काम होगा ना, जो भी ये इंसान काम कर रहे हैं या फिर फ्यूचर में करेंगे, उनको वहाँ पे अपना physical स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ेगा। एंड इनके जो शोल्डर्स हैं वो थोड़ा ब्रॉडर साइड से दिख रहा है एंड फेयर साइड से होंगे, मीन्स गोरे चिट्टे जिसे बोलते हैं ना, उस तरह के होंगे। मतलब देखने में एकदम कमाल के लग रहे हैं मुझे यहाँ पे। आप इमेजिन कर सकते हो जो जो चीज़ें मैंने बोली है आपको, ठीक है। एंड इनके जो फेस पे जो जॉ लाइन होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा शार्प होगा। एंड चिन थोड़ा वो क्या बोलते हैं, थोड़ा रेक्टेंगल साइड उस तरह से दिख रहा है। मीन्स प्रॉपर एक हैंडसम लड़का या फिर एक ब्यूटीफुल लड़की आप बोल सकते हो इनको। पहली नज़र में ही आपको इनसे प्यार हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल साइड से हैं। और इनके लाइफ में चाहे जितने भी प्रॉब्लम्स आए या फिर कुछ भी दिक्कत आए, ये पर्सन हमेशा नेक्स्ट डे एक नई शुरुआत करता है। ऐसा नहीं होता है कि थक हार के बैठ जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सेल्फ मोटिवेटेड पर्सनालिटी होगी ये इंसान के अंदर, जहाँ पे कि ये पर्सन खुद को खुद ही मोटिवेट करता है, आगे लेके जाते हैं। डर के पीछे हटना ये पर्सन ने कभी भी नहीं सीखा है। और हमेशा एक्साइटेड रहता है कि अब क्या करूँ नया, अब क्या करूँ नया, उस तरह का नेचर होगा ये पर्सन का। मैंने यहाँ पे कुछ कार्ड्स निकाले हुए हैं गाइस। तो पहला तो है इंट्यूशन, सेल्फ रिफ्लेक्शन। ये जो भी इंसान है, ये मैंने बोला था कि इनके अंदर वो इंट्यूटिव साइड बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर ये इंसान कोई टैरो कार्ड रीडर बनना चाहे या फिर एस्ट्रोलॉजी के अंदर ये पर्सन एंटर करना चाहे तो बहुत ही ज़्यादा एक्सेल करेंगे, एक नाम बनाएंगे। और एज वाइज यंग हैं, ज़्यादा एज के नहीं हैं। आप दोनों लगभग सिमिलर एज के ही मुझे दिख रहे हो, ठीक है। फेस वाइज बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट क्यूट फेस होगा, ब्यूटीफुल साइड से दिखेंगे, फेयर साइड होगा, ठीक है, मीन्स गोरे चिट्टे होंगे। एडवाइस बहुत ज़्यादा अच्छा देते हैं क्योंकि ये पर्सन के अंदर वो जेलसी साइड नहीं है जहाँ पे कि ये पर्सन ये सोचेंगे कि नहीं मैं उसको नहीं बताऊंगा, इसको नहीं बताऊंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। लेकिन दूसरे थोड़ा डरते हैं ये पर्सन से क्योंकि ये पर्सन का गुस्सा बहुत ज़्यादा हाई है। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन के अंदर वो पेशेंस नहीं है, पेशेंस कूट कूट के भरा हुआ है। लेकिन जब सबर का बांध छूटता है, एट that time ये पर्सन अपना गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता है and they just burst out, ठीक है। एंड उस टाइम पे ये इंसान को कोई नहीं रोक सकता एक्सेप्ट their sister, ठीक है। वो अपनी बहन से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। एंड डिवाइन ये पर्सन को साइन दे दे कि जब आप ये पर्सन को पहली बार मिलोगे at that time he or she will know कि आप ही इनके फ्यूचर के स्पाउस हो, ठीक है। अगर जॉब की बात करूँ तो ये पर्सन कोई आर्किटेक्ट हो सकते हैं या फिर टेक्नीशियन हो सकते हैं, टेक्निकल नॉलेज तो होगा ये पर्सन के अंदर। पुलिस ऑफिसर हो सकता है या आर्मी बैकग्राउंड से हो सकते हैं। लॉयर भी दिखा मुझे सडन, इनके कोई दूर के कज़न है जो कि लॉयर हैं। अगर आप ये पर्सन से मिल चुके हो, मीन्स आपके फ्यूचर स्पाउस से मिल चुके हो, तो आप उनसे पूछ सकते हो कि आपने जब मुझे पहली बार देखा था at that time you feel कि आपकी शादी मेरे साथ होने वाली है या नहीं, ठीक है। आप ऐसा पूछना तो वो बताएंगे कि हाँ मुझे ऐसा लगा था and because of that I proposed you, ऐसा वो बोलेंगे ही बोलेंगे। या फिर आपके पर्सन अकाउंटेंट हो सकते हैं, टैरो कार्ड रीडर। सी मैंने बोला था ये पर्सन के साइकिक साइड ना बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। ब्लॉगर भी हो सकते हैं या फिर ये पर्सन के मन में रहेगा कि मुझे ब्लॉगिंग शुरू करना चाहिए, लाइक that. और मैंने यहाँ पे सेक्सुअल टैरो कार्ड से एक कार्ड निकाला हुआ है। तो आपके जो ये पर्सन होंगे ना वो अपनी फिजिक को लेके बहुत ही ज़्यादा सीरियस होंगे, मीन्स हेल्दी फूड खाना पसंद होगा, थोड़े कूल टाइप के ड्रेसअप होते होंगे क्योंकि एज भी बहुत कम है आपके पर्सन का, ठीक है। एंड आपको भी एनकरेज करेंगे ये पर्सन की <clears throat> आप भी ऐसे खाओ, ये करो, ऐसे एक्सरसाइज करो। इवन इनकी जो फैमिली मीन्स आपके जो फ्यूचर इन लॉज हैं वो भी आपको बोलेंगे कि ऐसे ऐसी चीज़ें करो, गाइड करेंगे आपको भी ताकि आपकी हेल्थ भी अच्छी रहे। बहुत ही ज़्यादा अच्छे साइड से मुझे दिख रहे हैं इनकी फैमिली। थोड़े ट्रेडिशनल ज़रूर होंगे लेकिन मॉडर्न सोच भी होगी, ठीक है। एंड इनके जो घर होगा वो भी थोड़ा ऑथेंटिक ट्रेडिशनल वे में सेटअप होगा, ठीक है। मीन्स वो होता है ना जो सोफ़ा ये सब होता है जो कि थोड़ा रजवाड़े टाइप वे में डेकोरेट करके रखा हुआ होता है, थोड़ा एंटीक लवर होंगे आपके person and their entire family, पुरानी चीज़ों के शौकीन जिसे बोलते हैं ना वैसे होंगे। और आप दोनों के बीच में फ्यूचर में बहुत ही ज़्यादा मीन्स आप दोनों जब इंटीमेट हो गए at that time foreplay बहुत ज़्यादा मुझे दिख रहा है। मीन्स यहाँ पे सेंशुअल साइड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आपके पर्सन का। Here she wants to feel you, ठीक है। आप दोनों किस बहुत करोगे, एक दूसरे को हग करोगे, फील करोगे एक दूसरे को, ठीक है। एंड वो इंटीमेट मोमेंट जब चल रहा होता है एट that time कभी कभार आप चीज़ें भी अपने पार्टनर को खिलाते हो, लाइक that, वो क्या बोलते हैं उसको, जैसे कि क्रीम हो गया या फिर सॉस हो गया, चॉकलेट्स हो गए, चॉकलेट, ठीक है, वो सब पार्टनर के बॉडी में डाल के उसे जो टेस्ट करना, वो सब चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही है ज़्यादातर, ठीक है। सेंसुअल साइड से आप दोनों बहुत ज़्यादा मुझे लग रहे हो, मीन्स ऐसा नहीं होगा कि जल्दी जल्दी करके आप दोनों खुश हो जाओ, ऐसा नहीं है। आपके पार्टनर के अंदर भी वो स्टैमिना होगा जो मीन्स आप दोनों एक दूसरे को जैसे रिफ्लेक्ट करते हो, ठीक है। आप दोनों का जो स्टैमिना है वो बहुत ज़्यादा हाई है, तो आप दोनों ऑलमोस्ट हाफ एन आवर से ज़्यादा ही आपका इंटीमेसी चलेगा एंड बहुत ही ज़्यादा सेंशुअल साइड से भी हो आप दोनों, ठीक है। और मैंने यहाँ पे कुछ नेम इनिशियल्स निकाले हुए हैं, तो आपके जो पर्सन होंगे उनका नाम जो है वो वी से शुरू होने के चांसेस है, एम, ओ या फिर वाई से आपके पर्सन का नाम शुरू होता होगा। कुछ लोगों के लिए मुझे देखा कि आपके पर्सन का टाइटल जो है वो इस नाम से शुरू होने के भी चांसेस है। एंड अगर मैं बर्थ डेट्स की बात करूँ तो आपके पर्सन के बर्थ डेट हो सकते हैं 22, 11, 2, 25, 6 या 7 बर्थ डेट्स हो सकते हैं आपके पर्सन के, या फिर इस डेट पे आप आपके पर्सन से मिलोगे। अगर आप मिल चुके हो तो आप जानते हो कि आप किस डेट पे मिले हो। तो ये था रीडिंग गाइस पाइल नंबर 1 लोगों के लिए। एंड अभी हम चलते हैं पाइल नंबर 2 की तरफ। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए दो कार्ड्स निकाले हुए हैं, the wheel of fortune card in reverse and two of swords card in reverse. तो आपके जो ये फ्यूचर के स्पाउस हैं उनका जो बर्थ चार्ट होगा उसमें एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो है वो आइदर एक फायर साइन से रिलेटेड होगा, एरीज, लियो, सैज, या फिर एयर साइन से रिलेटेड होगा, जेमिनी, लिब्रा या फिर एक्वेरियस। तो गाइस एक चीज मुझे यहाँ पे दिख रही है कि आपके जो ये पर्सन होंगे ना वो बहुत ही ज़्यादा एक कंस्ट्रिक्ट माइंडसेट होगा उनका। मीन्स लोग क्या कहेंगे, सोसाइटी को देख के चलना है, उस तरह का एक सोच होगा ये पर्सन के अंदर, क्योंकि बचपन से ही ये पर्सन को परवरिश ही ऐसी मिली है कि ये पर्सन वही सोचते हैं कि जो बड़ों ने कहा, जो बड़ों ने डिसाइड किया वही सही है। ये इंसान खुद की सोच, इवन खुद को, मतलब ये पर्सन ने जैसे कि एक अंधेरे कमरे में बंद करके रखा हुआ है। ये पर्सन खुद को बाहर निकालना ही नहीं चाहते वहां से। हमेशा ये पर्सन वही सोचते हैं कि जो बड़ों ने सेट किया है रूल्स, जो जो सोसाइटी मानती है, समाज मानती है, उस हिसाब से चलना चाहिए, उस तरह से है ये इंसान, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो। एंड आप जो इंसान हो ना, आप इसके सोच के टोटली ऑपोजिट हो। मीन्स आप बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल सोचते हो। आप हमेशा ये सोचते हो कि मेरे फैमिली के लिए, मेरे लिए क्या सही है, लोग क्या कहेंगे, सोसाइटी क्या कहेंगे, समाज क्या कहेगी, इस पे आपका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो आप दोनों एक दूसरे से टोटली ऑपोजिट मुझे यहाँ पे दिख रहे हो। एक ज़मीन है तो एक आसमान है, उस तरह का आप दोनों का रिलेशनशिप है। मीन्स आप दोनों का सॉरी पर्सनैलिटी होगा, बहुत ही ज़्यादा ऑपोजिट हो आप दोनों सोच के अकॉर्डिंग। तो आपके जो भी ये पर्सन है, एक चीज़ मुझे दिखा दैट ये पर्सन का हाइट जो होगा ना वो 6 फीट मतलब 6 होगा, थोड़ा बहुत ज़्यादा टॉल साइड से हैं। इनकी इवन इनकी जो फैमिली है ना वो भी सब कोई बहुत ज़्यादा टॉलर साइड से मुझे दिख रहा है। लेकिन इनकी जो मॉम है वो थोड़ी शॉर्ट हाइटेड होंगी, ठीक है, या फिर मैक्सिमम 5'6" से ऊपर तो होंगे ही होंगे आपके पर्सन। ज़्यादातर लोगों के लिए मुझे ये इंसान 6 दिख रहे हैं, ठीक है। एंड करियर की बात करूँ तो ये इंसान को न्यू आइडियाज़, फ्रेश आइडियाज़ से सख्त नफरत है। ये इंसान वही करते हैं जो कि पास्ट में इनके सीनियर्स ने किया है। इवन वही सॉल्यूशंस इम्प्लीमेंट करते हैं प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए जो कि इनके सीनियर्स ने किया है। तो इनका वर्क एनवायरनमेंट बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल है। लोग इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, क्योंकि हमेशा एम्प्लॉयज़ जो होते हैं वो कुछ नया करना चाहते हैं, लेकिन ये इंसान जो हैं वो पुरानी चीज़ों को ही पकड़ के बैठे हुए हैं। तो फाइनेंशियल कंडीशन भी मैं ये पर्सन का ख़राब नहीं बोलूँगी। इनकम है, सैलरी मिलती है, वहाँ से ये पर्सन कुछ सेव करते हैं, कुछ फैमिली को भी देते हैं। इनकी फैमिली में भी कोई एक फैमिली बिजनेस है, होटल है या फिर कुछ है जो कि या मसाले से कुछ रिलेटेड मुझे दिख रहा है, खुद का कोई ब्रांड होगा। लेकिन ये लोग एक्सट्रीम ट्रेडिशनल साइड से हैं यार, मीन्स ज़रूरत से ज़्यादा ही समाज, सोसाइटी, लोग क्या कहेंगे, वही सब चीज़ें ये लोग सोचते हैं। भले ही पैसे हैं, इनकी फैमिली के पास बहुत सारे पैसे हैं, ठीक है, लेकिन ये इंसान जहाँ पे जॉब कर रहा है वहाँ पे ये इंसान का इतना अच्छा खासा ग्रोथ नहीं है।
ठीक है। और अभी अगर मैं करंट सिचुएशन की बात करूँ तो ये पर्सन टोटली सिंगल हैं, ये पर्सन वर्जिन भी मुझे दिख रहा है, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो। एज वाइज ये पर्सन बहुत ज़्यादा मैच्योर हैं आपसे, बहुत ज़्यादा मैच्योर, मीन्स एज गैप है आप दोनों के बीच में, मैक्स 10 साल का एज गैप, ठीक है, मतलब 5 से 10 साल, ठीक है। और ये पर्सन के अकॉर्डिंग इनका सोच है कि फैमिली जिसे चूज़ करेगी मैं उससे ही शादी करूँगा या उससे ही शादी करूँगी। अरेंज मैरिज ये पर्सन करना चाहता है अपने लाइफ में, एंड इसीलिए ये पर्सन किसी को भी अपने लाइफ में आने देना नहीं चाहते, एंड इसीलिए ये पर्सन किसी को डेट भी नहीं करते। और because of their nature ना, लोग ये पर्सन को पसंद नहीं करते। लोग सोचते हैं कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा कंस्ट्रिक्ट साइड से हैं एंड इनके साथ बना के चलने में मतलब पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी, ये इंसान हमारे लिए सही नहीं है, उस तरह की चीज़ें मुझे दिख रही है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, मुझे सडन दिखा कि ये जो मैरिज होगा ये अरेंज्ड मैरिज नहीं होगा, ये लव मैरिज होगा। ये पर्सन जो सोच रहे हैं उसका उल्टा करेंगे पक्का। और आप शायद ये पर्सन को कोई प्रोफेशनल सेटिंग या फिर कहाँ पे एक प्रोफेशनल जो पार्टीज होता है, या फिर आप कहीं पे अपने फ्रेंड के साथ गए हुए हो, कोई वर्क सिचुएशन में, कोई कहाँ पे सेमिनार हो रहा है या कुछ अटेंड करने जा रहे हो, वहाँ पे आप ये पर्सन से मिलोगे एंड आफ्टर that आप दोनों के बीच में वो प्यार होगा एंड आप दोनों की शादी होगी। एक चीज़ मैं बता दूँ, अभी तो आपको सुन के बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब फील हो रहा होगा कि यार ये पर्सन इतना ज़्यादा मतलब कंस्ट्रिक्ट टाइप का इंसान है, मैं कैसे रहूँगा या रहूँगी इसके साथ। लेकिन ये इंसान जब आपसे मिल जाएंगे ना, आपकी जब ये इंसान के साथ मुलाकात हो जाएगी तो ये इंसान टोटली चेंज हो जाएंगे। आप बिलीव ही नहीं करोगे कि जिसे मैं पहली बार मिला था या मिली थी ये टोटली ऐसे कैसे चेंज होंगे, लाइक that, ठीक है। तो ये इंसान के अंदर वो चेंजेस आ जाएंगे अगर आप मिल चुके हो, सो you know that, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ कार्ड्स निकाला हुआ है। एज वाइज ये पर्सन आपसे बहुत ज़्यादा मैच्योर होंगे, दिखने में भी थोड़े वो दिखता है ना अकड़ू खड़ूस टाइप के चेहरे, उस तरह का चेहरा होगा ये पर्सन का। लेकिन आपको थोड़े हॉट एंड सेक्सी भी लगेंगे, ठीक है। मीन्स वो होता है ना कि वो लोग सोचते हैं कि नहीं हम लोग ऐसा शो करेंगे तो लोग हमारी तरफ अट्रैक्ट नहीं होंगे, लेकिन इसका उल्टा हो जाता है, आप उल्टा अट्रैक्ट हो जाओगे ये पर्सन के लुक्स को देख के। थोड़ा व्हीटिश कॉम्प्लेक्शन मुझे दिख रहा है। एंड अगर आप फीमेल हो, अपने मेल पार्टनर के लिए देख रहे हो, तो ये पर्सन को अपनी बियर्ड जो है उसे ग्रो करना अच्छा लगता है। एक प्रॉपर ट्रिम करके रखते हैं, जैसे कि फॉर्मल पार्टीज में जब जाते हैं लोग जैसे करते हैं ना, ये पर्सन ऐसे करते हैं। बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव परफ्यूम लगाने का शौक होगा ये पर्सन को। बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल वे में ड्रेसअप होते हैं ये पर्सन, लेकिन थोड़ा ट्रेडिशनल वे में होते होंगे। मीन्स अगर आप फीमेल हो अपने मेल पार्टनर के लिए देख रहे हो तो वो थोड़े सूट में हमेशा रहते होंगे, या फिर एक फॉर्मल पैंट और ऊपर शर्ट, एक घड़ी भी दिख रही है मुझे ब्लैक, थोड़ा ये जो घड़ी पहनते होंगे ना वो एक्सपेंसिव होगा। एक पेन है, उस तरह के एक स्पेक्स भी यूज़ करते हैं ये इंसान, चाहे ये लड़का हो या लड़की हो। ज़्यादातर लड़कों के लिए मुझे ये दिख रहा है कि वो स्पेक्स यूज़ करते होंगे। अगर आप मेल हो अपने फीमेल पार्टनर के लिए देख रहे हो तो ये इंसान को थोड़ा साड़ियों का शौक होगा या फिर सलवार सूट का शौक होगा। लाइट कलर का पहनते होंगे ड्रेसेस जो भी पहनते हैं, डार्क कलर इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करते होंगे। एंड सादगी के साथ रहना ये पर्सन को पसंद होगा। वाइट फ्लावर्स ये पर्सन को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, ठीक है। अगर आप मेल हो अपने फीमेल पार्टनर को के लिए ये रीडिंग देख रहे हो तो उनको चूड़ियाँ पहनने का बहुत ज़्यादा शौक होगा, बहुत ज़्यादा चूड़ियाँ पहनते हैं। एंड वो पायल, वो सब चीज़ें पहनना ये पर्सन को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता होगा। बाल बहुत लंबे करना, स्ट्रेट हेयर, कुछ लोगों के लिए मुझे कर्ली हेयर दिख रहा है, लॉन्ग कर्ली हेयर, ठीक है, तो उस तरह मुझे थोड़ा दिख रहा है, ठीक है। लेकिन कॉम्प्लेक्शन थोड़ा व्हीटिश साइड से होगा, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होंगे, मीन्स चार्मिंग फेस होगा। एंड खुद के ऊपर काम करना ये पर्सन को बहुत ज़्यादा पसंद है, मीन्स सेल्फ Love करते हैं। एंड योगा बहुत ज़्यादा करते होंगे ये इंसान, ठीक है। एंड दूसरे जो इनके सोसाइटी समाज के जो लोग हैं वो लोग बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं ये पर्सन का जो नेचर है, उनका जो काम वो करते हैं उसको लेके, ठीक है। एंड आप दोनों के बीच में प्यार होगा एंड आफ्टर that आप दोनों के बीच में मैरिज होगा। आपका जो शादी होगा ना वो टेम्पल मैरिज होगा। मीन्स ये पर्सन की जो फैमिली है वो एक्सट्रीम लेवल पे ट्रेडिशनल साइड से होंगी। वो लोग बोलेंगे कि नहीं, हम लोग शादियां करवाते हैं, मीन्स हमारे घर में जितनी भी शादियां होती है वो मंदिर में ही होती है, लाइक मंदिर में होगी या फिर गुरुद्वारा में, चर्च में या फिर मस्जिद में। मीन्स हम लोग कभी भी ऐसा कोई हॉल बुक करके शादी नहीं करते, हम लोग हमेशा ऐसे मंदिर में ही शादी करते हैं। एंड उनका कोई पुरखों का एक ज्वेलरी होगा जो कि वो आपको देंगे, चाहे आप लड़का हो या लड़की हो, उनको मतलब कुछ ना कुछ एक कॉइन होगा या फिर एक हार होगा जो कि वो हमेशा अपने होने वाले दामाद को देते हैं या फिर अपने बेटे की वाइफ को देते हैं, ठीक है, बहू को देते हैं। उस तरह की चीज़ें उन लोग के ट्रेडिशन में मुझे दिख रहा है यहाँ पे। और अगर प्रोफेशन की बात करूँ मैं ये पर्सन की, तो यूट्यूबर हो सकते हैं जो कि सीक्रेटली अपना चैनल चला रहे हैं। नॉन वेज शेफ़ हो सकते हैं। ये पर्सन छुप छुप के नॉन वेज खाते हैं, इनकी पूरी एंटायर फैमिली वेजिटेरियन होगी लेकिन ये पर्सन नॉन वेज खाते हैं।
ठीक है, जो कि इनकी फैमिली को नहीं पता होगी। एंड इनका जो होटल बिजनेस मुझे दिख रहा है वो नॉन वेजिटेरियन से रिलेटेड होगा, क्योंकि ये लोग जो प्रोफेशन जो होता है ना वो उस हिसाब से करते हैं कि जहाँ पे कि प्रॉफिट ज़्यादा हो, ठीक है। आप वेजिटेरियन रेस्टोरेंट खोल के बैठ जाओगे एंड वहाँ पे लोग खरीद ही नहीं रहे हैं तो फ़ायदा ही क्या है, ठीक है। इनके जो दादाजी हैं वो थोड़े मॉडर्न सोच से रिलेटेड हैं एंड उन्होंने ही ये रेस्टोरेंट खोला होगा। पर ये जो इंसान है ना, आपके जो फ्यूचर के स्पाउस हैं, वो थोड़े ये समाज सोसाइटी को ज़्यादा अपने दिमाग में लगा के बैठे हुए हैं। लेकिन जब ये पर्सन आपसे मिल जाएंगे या फिर आप अगर मिल चुके हो सो you know कि ये पर्सन अभी टोटली चेंज हो चुके हैं। इंश्योरेंस सेक्टर में भी ये पर्सन के होने के चांसेस है, शेयर मार्केट में भी, मीडिया बिजनेस रिपोर्टर भी हो सकते हैं, कोई बैंकर भी हो सकता है या फिर वेज शेफ भी हो सकते हैं, ठीक है। मीन्स ये पर्सन का जो होटल होगा वो वहाँ पे नॉन वेज बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता होगा, वेज नॉन वेज बोथ मिलता होगा, ठीक है। लेकिन इनकी जो एंटायर फैमिली है ना वो वेजिटेरियन होगी, लेकिन आपके जो स्पाउस हैं वो कभी कभार नॉन वेज खा लेते हैं छुप छुप के। एंड यहाँ पे मैंने कुछ सेक्सुअल टेरर कार्ड से एक कार्ड निकाला हुआ है। तो ये पर्सन भले ही आउटर वे में बहुत ज़्यादा शांत स्वभाव के, बहुत ज़्यादा मैच्योर वे में बिहेव करते होंगे आपके साथ, मतलब हर किसी के साथ ऐसे शो ज़रूर करते होंगे, लेकिन एक्चुअल में ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा नॉटी साइड से होंगे, वाइल्ड साइड से होंगे, जहाँ पे कि आफ्टर your marriage आप दोनों सिर्फ एक बार इंटीमेट नहीं होगे, मीन्स एक रात में 2-3 बार आप दोनों इंटीमेट होगे। एंड ये पर्सन को आपको सोते हुए देखने का भी एक शौक रहेगा कि आप सुकून से सोते होगे ना तो ये पर्सन को बहुत ज़्यादा खुशी महसूस होगी, दिल से ये पर्सन आपसे प्यार कर बैठेंगे, क्योंकि जो इंसान हमेशा अरेंज मैरिज करना चाहता था या चाहती थी वो इंसान आपसे लव मैरिज करेंगे, ठीक है, टोटली चेंज हो जाएंगे। एंड ये जो भी इंसान होंगे ना सादगी को बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं, ज़्यादा मेकअप लगाना ये पर्सन को अच्छा नहीं लगता। इनके जो नोज़ होंगे ना वो थोड़े लॉन्ग साइड से होते हैं ना, उस तरह का थोड़ा नोज़ होगा ये पर्सन का। व्हाइटिश कॉम्प्लेक्शन है, हाथ जो होंगे उसके फिंगर्स थोड़े लॉन्ग साइड से होंगे, लंबे लंबे हाथ होते हैं ना वैसे होंगे इनके फिंगर्स। इवन उनका जो नेक मुझे दिख रहा है वो भी बहुत ज़्यादा एक लॉन्ग साइड से होगा, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नेक होगा, ब्रेस्ट थोड़ा बड़ा होगा, ठीक है। अगर आप मेल हो अपने फीमेल पार्टनर के लिए देख रहे हो तो थोड़े बड़े बूब्स होंगे, एंड अगर आप फीमेल हो अपने मेल पार्टनर के लिए देख रहे हो तो उनका जो चेस्ट होगा ना वो थोड़ा ब्रॉडर चेस्ट होगा, थोड़े लंबे चौड़े उस तरह का थोड़ा लुक होगा, ठीक है। एंड इनका जो लेग्स है ना वो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता होगा आपको, थाइस बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगा। घुड़सवारी का ये पर्सन को शौक रहेगा, सड़न दिखा मुझे। पुरखों का कुछ ये पर्सन का ज़मीन है जहाँ पे कि ये लोग हॉर्स के फार्मिंग करते हैं। एक्चुअली फार्मिंग नहीं करते, उनके खुद के घोड़े हैं जहाँ पे कि ये लोग समर या विंटर सीजन में जाते हैं, कुछ टाइम स्पेंड करते हैं होल फैमिली के साथ। और because of that ये पर्सन का जो थाइज होगा ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा। और यहाँ पे मैंने कुछ नेम इनिशियल्स निकाले हुए हैं, तो आपके पर्सन का जो नाम है वो यू से शुरू होने के चांसेस है, बी, आई या फिर जे से ये पर्सन का नाम शुरू होता होगा। यहाँ पे सडन मुझे लॉयर दिखा, इनके कोई एक बचपन के फ्रेंड हैं जो कि लॉयर हैं, जो कि इस रिश्ते को आगे बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्प भी करेंगे, मीन्स फैमिली को कन्विंस करने में या फिर ये सब चीज़ों में, क्योंकि आप दोनों के बीच में एज गैप भी है, कल्चरल डिफरेंस भी है बहुत ज़्यादा। मतलब आपकी फैमिली टोटली मॉडर्न है तो इनकी फैमिली टोटली ट्रेडिशनल साइड से है, तो वो इंसान आप दोनों को पास लाने में एक इंटरमीडिएरी होंगे, ठीक है। और अगर आप मिल चुके हो आपके पर्सन के साथ तो आपको पता है कि वो इंसान कौन है। शायद आर या जे से वो इंसान का नाम शुरू होता होगा, ए भी दिखा सड़न, एस। यहाँ पे मैंने कुछ बर्थ डेट्स भी निकाले हुए हैं, तो आपके पर्सन के बर्थ डेट हो सकते हैं 4, 31, 17, 1, 16 या फिर 18 से आप मीन्स आपके पर्सन का बर्थ डेट हो सकता है, या फिर इस डेट पे आप आपके पर्सन से मिलोगे, ठीक है। तो ये था रीडिंग गाइस पाइल नंबर 2 लोगों के लिए। I know कि ये रीडिंग बहुत ही ज़्यादा लेंथी हो गया है, पर एक्चुअली यहाँ पे दो सजेस्टिव क्वेश्चंस आए थे कि मेरे फ्यूचर के स्पाउस कौन होंगे एंड उनका physical Appearance कौन होगा। दो क्वेश्चंस था तो मैंने उसे मिला दिया ताकि एक ही रीडिंग में आपको सारे इंफॉर्मेशन इन डिटेल में मिल जाए। तो भले ही रीडिंग थोड़ा लेंथी है लेकिन आपको हर एक डिटेल बात आप लोगों को मिल जाएगी about your future spouse, about their looks, about their professions, हर एक चीज़, ठीक है। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करता है या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो एंड शेयर भी करो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। एंड जिस तरह आप लोग प्यार ट्रस्ट दिखा रहे हो मेरे चैनल को, उसी तरह ही दिखाते रहो गाइस। मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है। And take care and be safe. Love you all. Thank you. Bye.